Australia अपने ट्रूप्स को, अपने मिलिट्री को भेजता है Taiwan के पास या Taiwan को एक आज़ाद देश मानता है, तो जो चाइना है वो फुल फ्लेज हमला करेगा Australia पे। एक बहुत ही घातक एक बैलिस्टिक मिसाइल से हमला कर सकता है ऑस्ट्रेलियन आर्मी बेसिस पे और वहाँ की ज़मीन पे। बेसिकली ये टॉपिक बहुत ही न्यूज़ में है कि कैसे एक डेमोक्रेटिक देश दूसरे डेमोक्रेटिक देश पे एक बैलिस्टिक मिसाइल से हमला करने की बात कर सकता है। हाल ही में बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे गए हैं इसमें, जैसे कि आर्टिकल ए एन आई का, और उस पर लिखा हुआ है कि Chinese state media threaten Australia with missile attack. यहाँ पे एक और आर्टिकल इसमें लिखा हुआ है कि Chinese state media editorial threaten Australia with a missile attack. Basically जो सारा मुद्दा है वो Taiwan को लेके है। Taiwan एक इंडिपेंडेंस देश है। पिछले सत्तर सालों से जो Taiwan है उसमें चुनाव होते हैं, वहाँ पर डेमोक्रेटिक तरीके से सरकार चुनी जाती है और वहाँ पे रूल करती है। लेकिन जो चाइना है इसको अपना पार्ट मानता है, इसको एक अपना हिस्सा मानता है। और कोई भी देश अगर Taiwan को एक आज़ाद देश मानता है तो चाइना का मानना यह है कि वो उसके साथ वार में जा सकता है, वो उस पर हमला कर सकता है और उन दोनों देशों में जंग हो सकती है कि अगर कोई देश Taiwan को एक आज़ाद देश मानता है। दुनिया में बहुत ही कम ऐसे देश हैं जो Taiwan को एक आज़ाद देश मानते हैं, उनमें से चौदह चौदह पंद्रह ही ऐसे देश पाए जाते हैं। बेसिकली जो Taiwan है वो बहुत ही इनसिक्योर फील कर रहा है आज के दिनों में, क्योंकि जो Taiwan जो चाहे अमेरिका है वो कभी अपना नेवी भेज देता है इसके पास, कभी अपना मिलिट्री भेज देता है और कभी चौबीस पच्चीस जो फाइटर जेट हैं उससे जो Taiwan के ऊपर से सर्वे करा लेता है। तो आजकल जो Taiwan है वो बहुत ही इनसिक्योर फील कर रहा है चाइनीज मिलिट्री और आर्मी से। इसलिए जो Taiwan है कि हाल के दिनों में बहुत ही सारे दूसरे जो डेमोक्रेटिक कंट्री हैं उसके साथ टाई कर रहा है, जो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप होता है वो तैयार कर रहा है। Taiwan ने हाल के दिनों में जो यूएसए है, अमेरिका, इंडिया और Australia जैसे बड़े देशों के साथ बहुत ही अच्छे संबंध स्थापित किए हैं। इसको देखने के बाद जो Australia है वो भी एक आज़ाद देश मानता है Taiwan को। इससे जो चाइना है वो बहुत ही चिंतित है, क्योंकि चाइना का पॉलिसी हमेशा से यही रहा है कि अगर कोई देश Taiwan को अगर आज़ाद मानता है तो उसके साथ जंग कर सकता है। Taiwan और जो चाइना का स्टैंड हमेशा से यही रहा है कि अगर कोई देश ऐसा करता है तो जो चाइना है उसके साथ जो व्यापार है वो तोड़ लेता है, बहुत सारे सैंक्शन लगाता है वैसे देशों पे। बेसिकली ये मैप से भी बहुत ही इंटरेस्टिंग आपको पता होना चाहिए कि जो Taiwan है उसके ऊपर ईस्ट चाइना सी है और उसके नीचे साउथ चाइना सी है, और जो Taiwan है और जो चाइना के बीच का जो छोटा सा जो आपको कैनाल दिख रहा है ये है Taiwan स्ट्रेट। जो सारा जो रिपोर्ट है वो पब्लिश्ड हुआ है चाइना के एक ग्लोबल टाइम्स में। जो एक आपको पता ही हो कि जो चाइना का एक स्टेट मीडिया है ग्लोबल टाइम्स, जितने सारे पॉलिसीज़ बनता है चाइना में, जितने सारे जो रूल्स और रेगुलेशन बनता है वो वहाँ की स्टेट मीडिया ग्लोबल टाइम्स में एक चमचा मान सकते हैं इसको वहाँ की सरकार का। बेसिकली यहाँ पे एक एडिटर है हु सिंजिन, उन्होंने एक रिपोर्ट पब्लिश करी है, उन्होंने एक रिपोर्ट लिखी है इसमें और उन्होंने कहा है कि Australia यूएसए के साथ मिलके, अमेरिका के साथ मिलके अपने मिलिट्री को भेज सकता है Taiwan के पास ताकि Taiwan की कुछ हेल्प हो सके। इसलिए जो Taiwan जो चाइना है उसको पहले से ही तैयार होना चाहिए, पहले से जो ऑस्ट्रेलियन आर्मी है उसको हमला, उस पर पनिशमेंट देने पे हमला करने के लिए एक पहले से प्लान बनाना चाहिए ताकि जो चाइना है वो पहले से वेल प्रिपेयर्ड हो। और अगर ऑस्ट्रेलियन सैनिक अगर आता है Taiwan के पास तो उसको और बाद में पनिशमेंट दिया जा सके। Taiwan चाइना के एक वेस्ट में एक देश है, एक आज़ाद देश है। पिछले सत्तर सालों से यहाँ की जो जनता है वो सरकार चुनती है डेमोक्रेटिक तरीके से, यहाँ पे सरकार रूल करती है अपने देशों देशों के लोगों पे। लेकिन जो चाइना है इसको एक आज़ाद देश नहीं मानता है, इसको एक अपना हिस्सा मानता है, एक अपना टेरिटरी मानता है। और कभी-कभी तो जो इसके आर्मी है, जो कभी-कभी जो नेवी है और कभी-कभी तो जो फाइटर जेट है उसको भेज देता है Taiwan के ऊपर, Taiwan का सर्वे करने के लिए। तो जो आजकल जो Taiwan है वो बहुत ही इनसिक्योर फील कर रहा है कि कैसे एक देश ऐसा कर सकता है, कैसे वो डेमोक्रेटिक हो, होते हुए भी दुनिया की नज़रों में डेमोक्रेटिक नहीं है। बस चौदह पंद्रह ही ऐसे देश है दुनिया में जो कि Taiwan को एक आज़ाद देश मानते हैं। उसमें से जो Australia है वो भी एक प्रमुख देश है। ऐसा इसलिए हुआ है कि इनसिक्योर फील होने के बाद जो Taiwan है दुनिया के और डेमोक्रेटिक देशों के साथ जो डिप्लोमेटिक टाई है वो बढ़ाया है, बहुत अच्छे संबंध स्थापित किए हैं अमेरिका के साथ, इंडिया के साथ और Australia के साथ। इसके बाद से ही हमने देखा है कि जो Australia है वो हमेशा सहायता करने के लिए तैयार रहता है Taiwan को। लेकिन चाइना ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता। चाइना का हमेशा से एक स्टैंड रहा है कि अगर कोई देश Taiwan को अगर इंडिपेंडेंट मानेगा, आज़ाद मानेगा, तो इसका मतलब वो युद्ध को, एक जंग को बुलावा दे रहा है चाइना के साथ। और ऐसा हमने अभी भी देखा है। यहाँ पे आप मैप में देखो, यहाँ पे आप चाइना के वेस्ट में आपको Taiwan दिखेगा। Taiwan के ऊपर ईस्ट चाइना सी है और Taiwan के नीचे साउथ चाइना सी है, जिससे पूरा कब्जा चाइना का है। और चाइना और Taiwan के बीच में एक स्ट्रेट है, इसको हम बोलते हैं Taiwan स्ट्रेट। बेसिकली स्ट्रेट एक कैनाल होता है जो दो बड़े वाटर बॉडीज को आपस में जोड़ता है। क्या चाइना सक्षम है कि वो एक लॉन्ग बैलिस्टिक मिसाइल से हमला कर सकता है Australia पे? इसका जवाब है बिल्कुल हाँ। तो सबसे कैपेबल जो है चाइना के पास वो है डी एफ फोर्टी वन, जिसका जो मारक क्षमता है वो करीब पंद्रह हजार किलोमीटर है। और इसके रेंज में Australia भी क्या, जो अमेरिका है वो भी इसके रेंज में आता है। जो चाइना है वो Australia के साथ साथ जो अमेरिका है उसे भी हमला कर सकता है। अगर आप कंपेयर करो इंडिया के साथ तो इंडिया भी न्यूक्लियर सक्षम देश है, लेकिन यहाँ का जो सबसे बड़ा जो रॉकेट मिसाइल है, जो न्यूक्लियर मिसाइल है वो है अग्नि फाइव, जिसकी जो मारक क्षमता है वो पाँच हजार किलोमीटर है, यानी ये कम है चाइना के क्रूज मिसाइल से। आप देख सकते हो ये पूरा रिपोर्ट है, इसमें लिखा हुआ है कि प्लान होना चाहिए चाइना का वो एक लॉन्ग रेंज मिसाइल का हमला करना, करना होना चाहिए Australia पे। बेसिकली इन सब की शुरुआत कुछ दिन पहले हुई। Australia के जो होम सेक्रेटरी अफेयर है माइक पेजुलो, उन्होंने कहा था कि ड्रम ऑफ वार हो रहा है, यानी युद्ध की घंटी बज रही है पहले से। कि Australia के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने भी ये बयान दिया था कि जो युद्ध हो सकता है चाइना और अमेरिका, चाइना और Australia के साथ Taiwan को लेके। इसके बाद से जो चाइना है और जो Australia है उसके बीच जो टेंशन बढ़ गया। और हमने हाल के दिनों में देखा है कि जो स्ट्रेटेजिक डायलॉग चल रहा था चाइना और Australia के बीच में दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सत्रह के बीच में, उसको चाइना ने कैंसिल कर दिया है। इस डील का जो पूरा नाम था वो था China Australia strategic economic dialogue, लेकिन इससे चाइना ने अभी रद्द कर दिया है। और हमने कुछ दिन पहले ही देखा था कि चाइना जो Australia है वो बहुत सारे प्रोविंसेस में बटा हुआ है, बहुत सारे प्रांतों में बटा हुआ है। उसमें से एक जो विक्टोरिया प्रांत है जो आपको सबसे नीचे दिखेगा वो भी एक बहुत ही बड़ा प्रांत कहा जा सकता है Australia का। और इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया था जिसका नाम था belt and road initiative China के साथ। लेकिन ये जो टेंशन है उसको बढ़ते देखते हुए जो Australia है उन्होंने इस एग्रीमेंट को कैंसिल कर दिया, जिसके बाद से जो Australia है वो बहुत ही गुस्सा है और ये ऐसे बयान बयान दिया जा रहा है। तो ये था टॉपिक एनालिसिस इस टॉपिक पे आप अच्छा लगता है अप्लाई कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। And thanks for listening.